Hello everyone, a very warm welcome to Study IAS. I hope you all are doing well. इस पर्टिकुलर लेक्चर में we will see कि Commission of Railway Safety है क्या। अब देखो ये न्यूज़ के अंदर क्यों है? ये न्यूज़ के अंदर इसलिए है क्योंकि रिसेंटली हमें उड़ीसा के अंदर एक बहुत दुखद घटना देखने को मिली। जो तीन ट्रेन थी वो आपस में टकरा गई, दो आपस में वो डायरेक्टली नहीं टकराई। हमें एक पूरा सिनेरियो देखने को मिला कि एक जो ट्रेन आ रही थी वो गुड्स वाली ट्रेन में टकराई, जिसकी वजह से जो दूसरी लेन में आ रही थी वो भी कहीं ना कहीं टकरा गई। एंड तीन ट्रेन्स का हमें क्लैश डायरेक्टली या इनडायरेक्टली देखने को मिला, इन्वॉल्वमेंट देखने को मिला। एंड इसकी वजह से बहुत भारी नुकसान हुआ, बहुत सारे लोगों की जानें चली गई, बहुत सारे लोग इंजर्ड हो गए। बहुत अनफॉर्चुनेट हमें ये एक्सीडेंट देखने को मिला है। अब इसी से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है कि क्या वजह रही कि हमें ये देखने को मिला, क्या रीजंस हैं, क्या कमी रही है, सब देखा जा रहा है। एंड ये कौन देख रहा है? Commission of Railway Safety इसको कहीं ना कहीं देख रहा है। तो हमारे लिए UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये कमीशन है क्या, इसी को हम इस पर्टिकुलर लेक्चर में कवर करेंगे। स्टार्ट करते हैं अपने आज के लेक्चर को, पर उससे पहले आप सब Unacademy के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं। एंड इस समय ह्यूज प्राइस ड्रॉप हो रहा है, तो if you are considering to take UPSC subscription, अच्छा मौका है, अभी आप कंसिडर कर सकते हैं। Unacademy UPSC प्रॉमिस भी यहाँ पर है। प्रीलिम्स के अगर आप देते हैं तो आपको फुल्ली पेड क्यूईपी मिलेगा फॉर द मेंस, ठीक है, अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है बेसिकली। एंड मेंस अगर आपका क्लियर हो जाता है आपको इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम फ्री मिलता है। एंड अगर इंटरव्यू में आप कहीं ना कहीं uh, आपका अच्छी रैंक आ जाती है, आप इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लेते हैं, आपकी हंड्रेड परसेंट फी रिफंड हो जाएगी। एंड ये आपके लिए एक अच्छा मौका है, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। Also foundation batches for twenty twenty five start हो रहे हैं एट्थ ऑफ जून, यानी कि आज से। एंड इसमें बहुत सारी चीज़ें कवर होंगी, one O one mentorship, pre and mains test series सब है इसके अंदर। तो आप यूज़ करिएगा कोड ए एम एस लाइव, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ ए एम एस लाइव। इसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। अगर फिर भी कोई डाउट है यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। ऑल्सो फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम भी फिफ्थ ऑफ जून से चालू हो गया है। यहाँ पर भी अगर आप यूज़ करेंगे कोड ए एम एस लाइव आपको एक्स्ट्रा फाइव परसेंट का डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएगा। ऑप्शनल ये सब टीचर्स कवर कर रहे हैं, इनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। इलेवेंथ ऑफ जून को सुबह ग्यारह बजे होने वाला है Unacademy Scholarship Test, ज़रूर देना। एंड अच्छी रैंक अगर आपको आती है तो आपकी स्कॉलरशिप भी आ सकती है, तो इसको ज़रूर देना। ऑल्सो ईपीएफओ मॉक टेस्ट होने वाला है एटीन्थ ऑफ जून को, तो जो भी लोग अभी तैयारी कर रहे हैं ईपीएफओ एग्जामिनेशन की, सेकेंड ऑफ जुलाई को पेपर है, उनके लिए बेनिफिट कहीं ना कहीं देगा, तो ज़रूर इस एग्जाम को देना जिससे आपकी तैयारी हो जाए। चलो अब देखो what is Commission of Railway Safety. अगर हम इसकी बात करते हैं कैसी काइंड ऑफ बॉडी है, ये एक गवर्नमेंट बॉडी है जो कि एक्ट करती है as railway safety authority in the country. And ये इन मैटर्स को देखती है कि जो रेल है, जो रेल का ट्रैवल है वो लोगों के लिए सेफ है कि नहीं, जो ऑपरेशन सरकार लेकर आ रही है क्या वो लोगों को बेनिफिट कर रहे हैं कि नहीं। ऑल्सो इसके साथ साथ इनके अदर स्टैट्यूटरी फंक्शंस भी हैं, जैसे कि इंस्पेक्टोरियल फंक्शंस हैं, कुछ इन्वेस्टिगेटरी फंक्शंस हैं, जैसे कि अभी क्या कर रही है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि ओडिशा ये जो ट्रेन ट्रेजेडी हुई है ये कैसे हुई है, क्या कमी रही, क्या वजह रही, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन कर रही है। ऑल्सो इनका एडवाइजरी रोल भी है, एडवाइस करते हैं कि कैसे हम सेफ्टी को बढ़ा सकते हैं, कैसे हम रेलवे को और भी ज़्यादा सशक्त बना सकते हैं। एंड ये सब किसके थ्रू ये कहीं ना कहीं डील करते हैं, जो स्टैट्यूटरी फंक्शन है ये एक पर्टिकुलर एक्ट के अंदर स्टेटेड है, दैट इज रेलवे एक्ट 1989। इसका हेडक्वार्टर का है, इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ उत्तर प्रदेश के अंदर। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि यूपीएससी कहीं ना कहीं आपसे पूछ सकता है, क्योंकि ये एक अलग सा एक्सेप्शन है कि ये किसके एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंदर आती है। अब सिंपली आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा एंड आपको इसके बारे में नहीं पता है, इसका पर्टिकुलर कमीशन के बारे में, तो आप एक अंदाजा लगाओगे कि ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंदर ही आता होगा, बट ये under the administrative control of ministry of civil aviation आता है, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर। क्यों? रीजन बड़ा सिंपल सा है कि सीआरएस को अलग रखना चाहते थे from the influence of countries railway establishment. Also conflict of interest ना हो, आगे जाकर धांधलाबाजी ना हो, अनड्यू बेनिफिट हमें किसी को देखने को ना मिले, नेपोटिज्म नहीं चले, इसलिए क्या कर दिया गया, इसको मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर रख दिया गया। अब देखो इनकी इसके अलावा क्या-क्या काम है। न्यू रेलवे लाइन अगर आ रही है, क्या वो लोगों के लिए सही है, क्या वो स्टैंडर्ड्स के साथ मीट कर कर लेकर आई जा रही है, क्या स्पेसिफिकेशंस का ध्यान रखा गया है उनके अंदर, ठीक है, ये सब इसके अंदर देखा जाता है। And this is also applicable to other works, जैसे कि गॉज कन्वर्जन, डबलिंग करना लाइंस का, इलेक्ट्रिफिकेशन देखना एग्जिस्टिंग लाइंस की, ये सब काम भी ये पर्टिकुलर कमीशन करती है। ऑल्सो स्टैट्यूटरी इंक्वायरी, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर कोई सीरियस ट्रेन एक्सीडेंट है जो कि हमें अभी ओडिशा के अंदर देखने को मिला, उसके रिगार्डिंग ये रिकमेंडेशंस को भी सामने रखती है। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो do not forget to hit the like button, यहाँ पे नीचे आपको लाइक का बटन मिल जाएगा। Also subscribe to our channel Study IAS। हम डेली लगभग आपको लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं। इन लेक्चर्स के अंदर छोटे-छोटे लेक्चर्स हैं, आपके current affairs जल्दी जल्दी अब प्रिपेयर हो जाते हैं, तो आपको लास्ट में बर्डन सब नहीं लगेगा एंड आपके जो current affairs हैं वो लगातार कवर होते रहेंगे। तो do not forget to subscribe to our channel Study IAS। चलिए मिलते हैं कल। Bye bye everyone, take care and have a wonderful day ahead.